राजिस्तान की शापूरा से बड़ी खबर आपको बदरी शापूरा की जहाजपूर कस्बे में निकाले गए धार्मी जुरूस पर पत्राफ के आरोपों की बाद वहां का माहूर काफी गर्मा गया। और निर्मार के कादर्ज मांगे। बवाल के बाद पुलिस नौ लोगों को अब तक हिरासत में लिया। और दूसरा नोटिस दिया, दो मस्जिदों को नोटिस दिया गया, एक जामा मस्जिद कमेटी को नोटिस दिया गया, दूसरा तक्या मस्जिद कमेटी उनको भी नोटिस दिया गया। दोनों से 24 घंटे दिये थे जिसमें उनके जो निर्मान किया गया वो वैद है या उनके पास पट्टा है ये सब मांगा गया जो इस्तानी लोगे प्रदेशन कारी हैं हिंदू समिटन वो मांग कर रहे थे कि जहां से पत्थरबाजी हुई है मस्जिद से हुई है और वो अवैद है उसे तोड़ा जाए तो अब डोटिस ने दिया गया अब उसके बाद में चार्च के अंदर अवैद होता है तो बुल्डोजर चल सकता बिल्कुल नज़र बना के रखिएगा भवानी फिल लौटिंग आपके पास फिलहाल के लिए बहुत बहुत शुक्राइद हमाम चानकारी के लिए और इसी बीच एक वीडियो में मस्जिद के अंदर से पत्थरबाजी होते हुए साफ तोर पर दिखाई दी रसल आरूप ही है कि कुछ लोग धार में जुलोस में पत्थरबाजी करके शापुरा का माहूल खराब करने की साज़िश रच रही थे और ये तस्वीर आपको दिखा रहे है दरसल ये वीडियो काफी तेजी से वारल खुरे जिसमें साफ तोर पर देखा ज़ा सकता है कि मस्जिद के अंदर से जो है पत्थर फेके गए बड़े बड़े पत्थर फेके गए 14 सितंबर का वीडियो बताया जा रहा है हाला कि अब पुलिस इसके अधार पर भी चार्ज परताल करें लेकिन लोग इसे साफ तोर पर कह रही है कि कई ऐसे वीडियो जो सोचल मीडिया पर वारल खुरके हैं जो गलत है उन पर ध्यान ना दे न्यूज इटीन इंडिया चोपाल एक ऐसा मंच जहां जब जब बात निकलेगी तो सिर्फ दूर तक नहीं बलकि दुनिया के कोने कोने में जाएगी क्योंकि इस बार बात होगी भारत के वैश्विक महाशक्ती बनने के लक्ष पर सरकार, समाज, सेलेबरिटी और स्पोर्ट स्टार्स के साथ न्यूज इटीन इंडिया चोपाल देखिए सिर्फ न्यूज इटीन इंडिया पर